नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र पूर्वोत्तर राज्यों पर जो हम श्रृंखला कर रहे हैं, आज उसमें बात होगी असम में लोकसभा चुनाव की। मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं The Wire की वरिष्ठ पत्रकार संगीता बरुआ पिशारोती जी। संगीता जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
असम में भाजपा की सरकार है। 2014 के बाद से असम में भाजपा का उभार हुआ, देश के साथ साथ वहां पर भी पहली बार सात सीटें भाजपा को मिली कुल चौदह सीटों में से। 2019 में संख्या बढ़ी और नौ पर आ गई। इस वक्त वहाँ पर कांग्रेस के पास तीन सीटें हैं, इंडिपेंडेंट एक है और ए आई यू डी एफ जो वहाँ की विपक्षी पार्टी है उसके पास भी एक सीट है। इस बार हिमंता बिस्वा शर्मा जो है वो लगातार, जो असम के मुख्यमंत्री हैं, वो लगातार भाजपा की जीत के दावे कर रहे हैं और दावे कर रहे हैं कि आठों राज्यों में कुल मिलाकर जो पच्चीस सीटें हैं लोकसभा की, उसमें से वो ज़्यादा से ज़्यादा सीटें, बाईस सीटें लाएंगे। संगीता जी, मेरा पहला सवाल यहीं से है कि जो हिमंता बिस्वा शर्मा दावा कर रहे हैं, लगातार उनके दावे जो हैं वो भाजपा की जीत को लेकर बढ़ते जा रहे हैं, पर जो पिछले कुछ दिनों से जो सीएए के नियम के आ जाने के बाद से जो सिनेरियो वहाँ खड़ा हुआ है, उसमें अगर हम देखें उसके मद्देनज़र, तो क्या आपको लगता है कि सीएए के आने से वो तस्वीर बदली है जो जिस तस्वीर का दावा हिमंता बिस्वा कर रहे थे?
हिमंत बिस्वा शर्मा का सबसे ज़्यादा जो ये जो मेन जो क्लेम कर रहे हैं कि चौदह में से बारह सीट हम ले जाएंगे, मतलब एनडीए ले जाएगा और बाकी दो ही बचेंगे, या तो एक कांग्रेस को मिलेगा और एक कोई और पार्टी को मिलेगा, उन यही कह कह रहे हैं वो।
जी।
लेकिन उनका कहने का उसमें उसमें रूट, वो जो मेन कारण क्या है, मेन कारण है डीलिमिटेशन। इन्होंने बहुत बुद्धि करके ऐसे डिलिमिटेशन किया है। अब कश्मीर के बाद असम में खाली डिलिमिटेशन हुआ है। आप सोचिए दो हज़ार चौबीस में, दो हज़ार छब्बीस में ही रेस्ट ऑफ India में डिलिमिटेशन होगा।
जी।
अगर आप मतलब ये अभी जायज़ है कि नहीं है हमें वो भी नहीं पता, लेकिन डिलिमिटेशन हो गया है असम में और अब उस बेसिस पे इलेक्शन भी हो रहा है।
जी।
ठीक है, तो उसमें आप देखिएगा डिलिमिटेशन की वजह से बहुत सारे सीटों में अदल बदल हुआ है।
जी।
जैसे अब chief minister, former chief minister Sonowal लड़ रहे हैं, तो उनके जो बहुत सारे लाहौल और ऐसे कुछ सी, सीट चाबुआ, ये सारे डिब्रूगढ़ में आ, आ, आ गया है। गौरव गोगोई जो डेप्यूटी लीडर ऑफ ऑपोजिशन है कांग्रेस के और वहाँ से सांसद है का, कोलियाबर कॉन्स्टिट्यूएंसी, कोलियाबर रहा ही नहीं इस बार, तो ये काजीरंगा और जोरहाट के बीच हो गया है, तो वो जोरहाट से कॉन्टेस्ट कर रहे हैं क्योंकि उनके जो इलेक्टोरेट है वो ऐसे डिवाइड कर दिए गए हैं।
जी। जी।
बॉरपेटा में भी आप ऐसे देखिए बहुत सारे ऐसे जगहों में, लखीमपुर से कुछ ले लिए गए। तो ये जो पूरा अदल बदल जो कर रहे हैं अपनी पार्टी को मदद करने के लिए, मतलब बीजेपी को हम सुनते थे, मैं असम से आती हूँ तो हमने छोटे से ये सुना है कि कांग्रेस का वोट बैंक ये वो, अब बीजेपी ने जो वोट बैंक बनाई है तो उस बलबूते पे ही ये असम का चीफ मिनिस्टर कह रहा है कि हम ये ले, इतना मिलेगा हमें उतना मिलेगा।
जी।
तो उन्होंने कैलकुलेशन अच्छे ही करके अपना ही सरकार है तो ना अपना ही डिलिमिटेशन कर लिया है। तो इस इस हिसाब से आप अगर देखें पूरे नेशनल स्पेस में जो कहा जा रहा है कि ओपोजिशन का जो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, वो हिसाब से असम में भी ये बात सही है।
जी। जी, यानी कि जिस तरीके से डिलिमिटेशन में कॉन्स्टिट्यूएंसीज चेंज हुई हैं, उसके हिसाब से वहाँ डेमोग्राफी का बहुत फ़र्क पड़ेगा।
एब्सोल्युटली यही हुआ है। और वो भी एक चीज़ और, वो जो कर कर रहे हैं उसको जस्टिफाई कैसे कर रहे हैं?
जी।
जस्टिफाई उन लोगों को असम के जो इलेक्टोरेट है उनको डरा रहे हैं कि आपको ये मुसलमानों की डरा रहे हैं, मतलब थर्टी टू परसेंट ओवर लिसनिंग वो मुस्लिम है, लेकिन उसमें से असमीज मुस्लिम्स भी हैं जो बीजेपी को वोट करते हैं, लेकिन कम्युनली इतना वो वो क्रिएट कर रहे हैं कि डरा रहे, क्योंकि आप देखिए छोटे कम्युनिटीज़ है पूरे नॉर्थ ईस्ट में, असम में भी है बहुत सारे, वो जो fear of the other, fear of the outsider, anti foreigner movement का एक हिस्ट्री है वहाँ पे, उसी बेसिस से असम एकॉर्ड हुआ, एनआरसी हुआ, तो ये डर जो है इलेक्टोरेट में है और इसी को ही मिल्किंग करते हैं, चाहे कांग्रेस ने भी किया हो पहले और बीजेपी भी हो, कोई और भी पार्टी हो, ये वही करते रहते हैं।
चार्ज कर रखा है। जी।
तो ये हिमंत बिस्वा शर्मा कोई अलग कपड़े से काटा हुआ आदमी नहीं है, उसी से ही है। वो जितना बल हो, चल हो, जैसे भी हो, उनको कुछ सीटें, ज़्यादा से ज़्यादा सीटें बीजेपी नेशनल लीडरशिप को प्रेजेंट करना है, तो उस हिसाब से वो लग रहे हैं।
मैं वापस से सीएए पे आऊँगी। सीएए को लेकर जो विरोध हुआ था, जो सीएबी को लेकर असम में विरोध हुआ था, जिसका लंबा इतिहास रहा है, कुछ दिनों पहले जो नियम अधिसूचित किए गए हैं सीएए के, उसके बाद से फिर से प्रोटेस्ट देखने को मिला है।
जी। जी।
जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं उन्होंने लंबा चौड़ा प्रदर्शन किया, जो स्थानीय दल हैं, असम जातीय परिषद, रायजोर दल, ये सब लोग सड़कों पे उतरे हैं दोबारा से इसी नियम के विरोध में। अब ये नियम जब अधिसूचित हो गया है, ये नियम जब अब लागू होने के लिए तैयार है और सरकार लगातार इसे लेके दावे कर रही है, ऐसे में जो फियर ऑफ द अदर और the fear of the outsider जो हमेशा से हम कहते आते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के सब नेशनलिज्म के बारे में, वो इससे प्रभावित होगा क्या उससे चुनाव?
सबसे बड़ा जो बड़ा आपको देखने को मिलेगा इसका जो प्रभाव है वो लोकसभा से डिब्रूगढ़ में। डिब्रूगढ़ में मोदी सरकार के मिनिस्टर है सर्बानंद सोनोवाल, और पहले बीजेपी का पहला चीफ मिनिस्टर असम का रहा, तो वो कॉन्टेस्ट कर रहे हैं इस बार डिब्रूगढ़ सीट को, और उनको चैलेंज कौन कर रहे हैं?
जी।
लुरिन ज्योति गोगोई।
जी।
दोनों का ओरिजिन आसू से है, ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन से है, लेकिन एक जनरल सेक्रेटरी, दोनों जनरल सेक्रेटरी थे, तो उस एक प्रेसिडेंट, और उसके बाद तो आ, आ, दोनों ही रीजनल पार्टी से आए हैं, अभी अपना असम जातीय परिषद वो रिप्रेजेंट करते हैं, और डिब्रूगढ़ में India ब्लॉक जो है उनका जॉइंट कैंडिडेट है, उनका मेन वही है कि एनटीसीए मेन चीज़ें हैं, तो और बाकी चीज़ें और भी है, लेकिन मेन चीज़ जो वो टक्कर दे रहे हैं बीजेपी को सीएए पे दे रहे हैं वो।
जी। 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 जी, तो यानी के लिए बीजेपी के लिए सीएए क्या चुनौती बनेगा असम में?
नहीं, ये सीट में तो मैं देख रही हूँ उसमें दिख रहा है, और बॉरपेटा में भी मुझे लगता है, लेकिन बॉरपेटा में भी ये लोग डर रहे थे कि बीजेपी की होगा, तो इसीलिए वो सीट अपने ही एलाय असम गण परिषद को दिया है।
जी।
असम गण परिषद ये चौदह सीट में से बीजेपी खाली ग्यारह सीट ही खेल रहे हैं, बाकी दो सीट जो है धुबरी में और जिसमें मुस्लिम मेजॉरिटी है और असम गण परिषद, ये बॉरपेटा में भी जो लार्ज मुस्लिम पॉपुलेशन है वहाँ दे रहे हैं उनको टक्कर, क्योंकि ये रीजनल पार्टी है तो बीजेपी तो वहाँ जाएँगे निश्चित हारेंगे।
जी। जी। जी।
तो ये दो सीट जो हैं एजीपी के हाथ थमा दिए हैं और एजीपी जो है इनका पॉपुलैरिटी अब बहुत कम होते जा रहे हैं, क्योंकि ये जो असम एकॉर्ड से बनी हुई पार्टी है तो वो एंटी सीएए के फोरफ्रंट में होना चाहिए था, क्योंकि सीएए एक्चुअली असम एकॉर्ड के एक प्राइमरी क्लॉज को वायलेट करता है।
जी। अपोज करता जी।
तो यही कारण ये नए पार्टीज जन्म लिए, सीएए सब के बाद दो नया पार्टी जन्म लिया, एक राइजर डॉल और एक एजेपी, जिससे लुरिनज्योति कॉन्टेस्ट कर रहे हैं और राइजर डॉल सपोर्ट कर रहे हैं इसको। राइजर डॉल का जो मेन फाउंडर है अखिल गोगोई, वो शिवसागर लोकसभा शिवसागर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से जीता था पिछली बार दो हज़ार इक्कीस का जो इलेक्शन में वो जीता है। सो, इसमें आप देखेंगे कि ये सीएए को ऑफसेट करने के लिए भी बीजेपी ने खूब प्लान बना के वो किया तो है। तो इसका मतलब है आपका अगर सीधा सीधा सवाल का जवाब मुझे देना पड़े तो ये है कि सीएए एक मुद्दा तो है।
जी। अब आते हैं, बात करते हैं कम्युनलिज्म की। जैसे कि आपने बताया कि 32% जो आबादी है वो मुस्लिमों की है। क्या इस चीज़ को लेकर और ख़ास तौर पे हिमंता बिस्वा शर्मा के जो पिछले दिनों में दिए गए बयान हो, चाहे वो बहु बहुविवाह या पॉलीगैमी को लेकर हो, चाहे वो मदरसों को लेकर हो, चाहे वो आ, कई कई शादियां करने को, चाइल्ड मैरिज को लेकर हो, वो वो अलग तरीके से बयान देते हैं जिससे कम्युनली चार्ज होता है या फिर कोई प्रोवोकेशन मिलता है।
हम्म।
जिस तरह से असम के माहौल में उन्होंने हिंदू मुस्लिम को या फिर असमिया और मुस्लिम को एक मुद्दा बना दिया है, वो कहाँ तक चुनाव में जो उसका असर दिखाई पड़ने वाला है?
नहीं, अब तो ये बीजेपी में आ गए हैं और बीजेपी का टॉप लीडर्स जो नेशनल Politics में यही इनका रवैया भी ऐसा है और कम्युनलाइज करते हैं, तो उन्होंने ऐसे ही उनको समझा कि ये एक सिग्नल उनको मिला है तो वो सिग्नल उसी हिसाब से उन्होंने काम किया है। ये यही आदमी था जो हिमंत बिस्वा शर्मा जो कांग्रेस में थे, तो उन्होंने मोदी के खिलाफ कैंपेन किया था 2014 इलेक्शन में। आप सोचिए, उन्होंने रैलीज में कहा था कि गुजरात के पाइप में मुसलमानों का खून बहता है, और वही आदमी आज आप देखेंगे जब मोदी जी असम पहुंचते हैं एयरपोर्ट में, सबसे ज़्यादा उनके पैर के पास <laughs> वोट बैंक करते हैं।
जी।
तो ये उनका बैकग्राउंड है। तो ये अगर डेवलपमेंट की बात करते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ों की बात करते हैं, लेकिन फाइनली क्यूरियसली इलेक्शन के टाइम पे तो कल कम्युनल ही बनना पड़ता है।
जी, यही मैं जोड़ूंगी यूसीसी का सवाल, समान नागरिक संहिता को लेकर भी वो तमाम तरीके की बातें करते हैं और लगातार वो कहते हैं कि अब उत्तराखंड के बाद में वो असम में लागू करने को आएंगे, पर लगातार उसका विरोध जो हो रहा है वो इसी तरीके से हो रहा है कि जो पर्सनल लॉज हैं उनको वायलेट वायलेट करेगा या उनका कहीं ना कहीं उल्लंघन होगा, और उसको भी वो सीधे सीधे एक कम्युनिटी से जोड़ रहे हैं। तो क्या यूसीसी भी कोई मुद्दा है?
यूसीसी बहुत बुरा मुद्दा है पूरे नॉर्थ ईस्ट में। आप खाली मुसलमान के हिसाब से मत देखिए, आप इतने सारे जो ट्राइब्स है उनका अपना कस्टमरी लॉज है, रूल्स है, उसी हिसाब से वो चलते हैं।
जी।
और बीजेपी उस वो जो बड़ा कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ट्राइबल कॉन्स्टिट्यूएंसी, उसमें जाने की कोशिश में है और बहुत सारे सीट जीते भी है और उन्होंने अपना जगह बनाई है वहाँ पे। तो क्या वहाँ यूसीसी एप्लीकेबल होगा? मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ नागालैंड से। नागालैंड में सुप्रीम कोर्ट ने कहने के बावजूद भी आज की डेट में लोकल Elections वो नहीं कर पा रहे हैं with 55 percent reservation for women. Supreme Court के ऑर्डर के बाद भी वायलेंस हुआ है और सरकार आज तक नहीं कर पाई। वही सरकार जो है वो बीजेपी के साथ सरकार में है, आप सोचिए। तो वो यूज क्योंकि क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि they say that it goes against the customary जो लॉज है।
The customary law.
तो ये यूसीसी अगर आप ला देंगे तो कस्टमरी रूल्स का क्या सिचुएशन होगा, क्या है? तो ये जो है एड्रेस नहीं कर रहे हैं। और अब और कंफ्यूज सिग्नल भी भेजते हैं, वो कहते हैं सिक्स शेड्यूल एरियाज में अफेक्टेड नहीं होगा, तो इसका मतलब सिक्स शेड्यूल एरियाज में, बोरो एरियाज में, असम में सिक्स शेड्यूल एरियाज है, तो वहाँ पर भी बहुत सारे मुसलमान जो बंगाली ओरिजिन, बंगाली ईस्ट बंगाल ओरिजिन के मुसलमान हैं, क्या उन पर नहीं होगा? तो ये ये कंफ्यूजन आप कैसे, आप मतलब इलेक्शन के टाइम पे आप इतना कम्युनलाइज कर देते हैं, इतना चार्ज्ड एटमॉस्फेयर कर देते हैं कि लोग कंफ्यूज होके बस इधर उधर भटके। लेकिन डेवलपमेंट की जो जब आप बात करते हैं तो आप डेवलपमेंट के एजेंडा के ऊपर क्यों नहीं बात करते हैं?
जी। अ, बात अगर मुद्दों की आ रही है असम की, तो इसमें इंसर्जेंसी एक बहुत बड़ा मुद्दा रहा है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में।
जी जी।
आफस्पा कुछ जिलों से हटाया गया, कुछ जिलों में लगाया गया, उल्फा के एक फ्रैक्शन से बातचीत चल रही है, ये सारी चीज़ें चुनाव में कहाँ पर हैं?
देखिए, उल्फा के जो प्रो टॉक्स फैक्शन के साथ ही कुछ एग्रीमेंट हुआ है, हर एग्रीमेंट हिस्टोरिक होता है, तो ये भी हिस्टोरिक ही मान, माना गया अमित शाह जी से।
जी।
लेकिन अब इतना हिस्टोरिक दिख नहीं रहा। अगर इतना हिस्टोरिक होता तो ये इलेक्शन में इस्तेमाल करते, और ये जो लीडर्स हैं वो चुपचाप बैठे हुए हैं, तो ये एक वाटर डाउन वर्जन इनको हाथ थमाया दिया गया।
जी। जी।
और एक तो ये है, दूसरा ये है कि इंडिपेंडेंट जो वो है, जो एंटी टॉक्स फैक्शन है वो अभी भी बैंड है, वो वो जो है उनका थोड़ा बहुत हम रुख देख रहे हैं।
जी।
अब आज इधर पकड़े गए, कल वहाँ, ये ये सब न्यूज़ आ रहे हैं, नेशनल मीडिया में इतना आता नहीं है, पर लोकल में ये सब हो रहा है और स्टेट पुलिस इसको लगातार फाइट कर रहे हैं। तो और उस पर जो आफ्सपा जो है, आप देखिए आफ्सपा तो बहुत मतलब इतना कहते हैं कि पीस आ गया, पीस आ गया, ये एक एक अफवाह न्यू दिल्ली में मीडिया में भी आप, हमको दिखने को मिलता है और स्पीचेस में भी मिलता है, starting from the prime minister.
जी। जी।
लेकिन आप देखिए असम में, आप अगर इतना ही अगर शांतिपूर्ण देश है, आप 2016 से आप रूल कर रहे हैं, तो आप अभी पूरा पूरी तरह आफ्सपा को हटा क्यों नहीं पा रहे हैं?
जी।
अपर असम जहाँ पे हैं, मतलब अपर असम में आठ डिस्ट्रिक्ट्स में से 2013 में चार में अभी हटाया, लेकिन जहाँ नहीं हटाया वो बहुत सिग्निफिकेंट है। उल्फा जो इंडिपेंडेंट जो एंटी टॉक्स फैक्शन है उनके लिए शिवसागर देखिए आप, तिनसुकिया देखिए, चराइडो देखिए, डिब्रूगढ़ देखिए, वो सब में सब में आफ्सपा है। सो, ये जो आर्मी एकदम से मतलब आप जितना भी पोलिटिसाइज आप करना चाहे, आर्मी का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है देश की सुरक्षा के लिए। तो उनको बात सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं? उनका मतलब इतना, क्योंकि हम जब अब देखते हैं कि इतना अगर शांति आ गया है, ये शांति बहुत डेलिकेट शांति है।
जी।
हमने देखा है आप त्रिपुरा, आप आस, मणिपुर के लिए भी देख लीजिए, वहाँ पे भी आफ्सपा हटाया था, लेकिन जो डेलिकेट पीस एकदम से उसका पूरा तहस नहस हो गया और आज एक साल हो, हो गया है तो होने को आ गया, लेकिन उसमें शांति नहीं है। तो पीस जो है हम मतलब पूरे नॉर्थ ईस्ट में बहुत डेलिकेट पीस है।
जी।
तो ये आफ्सपा का रहना का मतलब ये है कि वो पीस डेलिकेट है और इसको मतलब बहुत जितना पॉलिटिकली आप मतलब रैली वगैरह में बोलते हैं वो ग्राउंड में इतनी तरह आप दोहरा नहीं सकते इसको।
जी, यानी कि जो शांति के दावे किए जा रहे हैं उनमें ज़मीनी सच्चाई बहुत कम है और ये स्थायी स्थिति नहीं है कि ये शांति आज है तो ये आज से छः महीने बाद रहेगी, इसको बदला जा सकता है।
ये ये कह कह नहीं जा सकते। बट एक चीज़ मैं बताऊं, लेकिन इलेक्टोरेट जो है, वोटर जो है, वहाँ रहने की जो मूल निवासी, वो नहीं चाहते हैं इंसर्जेंसी, क्योंकि इतने सालों से इंसर्जेंसी बहुत स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स उनको सफरिंग्स मिले हैं और लोग ही सफ़र किया है।
जी। जी।
तो सबसे ज़्यादा सफरिंग तो आम जनता को है, जो जनता नहीं चाहती है। तो ये एक बहुत मतलब पॉजिटिव साइड है ये पूरी कहानी की।
जनता के मुद्दों की बात करें तो जनता का मुद्दा ये भी है कि असम वहाँ की चाय के लिए जाना जाता है, पर लगातार चाय बागानों से लगातार ये कहा जाता है कि वहाँ लेबर लॉ सही से नहीं लागू हो रहे हैं और जो टी गार्डन्स में काम करने वाले वर्कर्स हैं वो लगातार प्रोटेस्ट करते रहते हैं।
जी।
अभी भी कोकराझार, शिवसागर, डिब्रूगढ़ जगह जगह से आ रहा है कि उनकी मांगें बढ़ती जा रही हैं और लगातार सरकार से नाखुश हैं वो। क्या उनकी जो नाखुशी है, उनकी जो नाराज़गी है, वो चुनाव को प्रभावित करेगी?
नहीं, कर भी सकती है। इनका आप देखिए ना, प्रॉमिसेस इतनी होती है ना, आप मिनिमम वेजेस का वो प्रॉमिस कब से कर रहे हैं? ये मतलब स्टेट इलेक्शन में हम 2016 से देख रहे हैं, स्टेट इलेक्शन में भी प्रॉमिस किया और फिर जाके कुछ नहीं होता है।
जी।
तो ये भी सब्र कर रहे हैं, सब्र कर रहे हैं। ऊपर से जो बीजेपी का आइडियोलॉजिकल जो फाउंट है आरएसएस, उनका भी एंट्री टी गार्डन्स में हुआ है। उनके जो उनमें क्रिश्चियंस भी हैं, हिंदूज भी हैं, एनिमिस्ट है, तो ये उनको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हैं, बीजेपी के लिए ही सपोर्ट क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, ग्राउंड में ये काम कर रहे हैं। लेकिन उसमें आप देखिए उसी का फल आप देखेंगे डिब्रूगढ़ सीट में मिला था 2014 में, रामेश्वर तेली जो है जीता, पवन घटवार वो भी अच्छा मतलब आदिवासी ही हैं, उनको हटा हटा दिया, वो हार गए। और ऊपर से रामेश्वर तेली, रामेश्वर तेली 2014 में आया, 2019 में भी जीता, सब मोदी सरकार के मिनिस्टर बनाए।
जी।
लेकिन एंटी इनकम्बेंसी इतना स्ट्रांग है, क्योंकि आप देखिए ना पूरा चीज़ जो है आज के दौर का जो बीजेपी का है, सब कुछ मोदी जी ही कर रहे हैं। तो लोकल जो लोग हैं उनको, जो लीडर्स है उनका कोई रोल ही नहीं जैसा जैसा है, तो they are replaceable as if. तो ये रिप्लेस कर दिया, उनका एंटी इनकम्बेंसी था बहुत, तो रिप्लेस करके अब सोनोवाल को ला ला दिए हैं।
जी। जी।
तो अब जो पहले रिसेंट हिस्ट्री में डिब्रूगढ़ सीट से मतलब मेन जो पार्टीज होती है, कांग्रेस हो या बीजेपी हो, इस बार पहली बार दिखने को मिला है कि चाय बगान के जो ये टी ट्राइब कहते हैं, जो आदिवासी हैं, उनका कैंडिडेट नहीं है।
जी।
उनका कैंडिडेट आप में ने एक लोन किया but he is a small factor ये ये फाइव, क्योंकि टक्कर सीधा तो आएंगे आप उसमें ही देखेंगे कांग्रेस और भाजपा में।
ji. कांग्रेस और भाजपा में।
तो डिब्रूगढ़ का मैं बार बार जिक्र इसलिए कर रही हूँ कि ये पूरा टी कंट्री है, जितने भी दस जो असेंबली सेगमेंट है सब में चाय बागान के जो ये वोट वर्कर्स और वोटर्स है उनका इन्फ्लुएंस है, तो इसलिए मैं इतना वो कह रही हूँ डिब्रूगढ़ सीट के बारे में।
जी। जी। वर्कर्स हैं। जी। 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 अ, अगर हम बात करते हैं ऑपोजिशन की, जैसे कि आपने बताया कि आपने भी अपना कंटेस्ट किया, जबकि वो India अलायंस का हिस्सा, यूनिफाइड जो वहाँ पे फोरम बना है ऑपोजिशन का, उसका हिस्सा है। क्या लगता है आपको कि जो ऑपोजिशन की वहाँ पर इक्वेशन चल रही है, जैसे आप अलग जा रही है उसको लेके जो वहाँ के प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष हैं वो खुश नहीं हैं, उसके अलावा उन्होंने जो सीट्स एक एक दो दो जो अपने और साथियों को दी हैं, उसके अलावा सीपीएम अलग है, टीएमसी अलग है, तो ये जो सारी जो अलग-अलग राज्यों में वो लोग साथ हैं, पर असम में जो तस्वीर आई है सामने, वहाँ पे सिवाय एजेपी के और कांग्रेस के बहुत ज़्यादा तालमेल नज़र नहीं आ रहा है विपक्ष का।
जी। नहीं, आप ये बहुत सही सवाल आपने पूछा है। मुझे भी नहीं लगता कि कांग्रेस के कुछ वोट, जैसे डिब्रूगढ़ ही ले लीजिए और कहीं और भी आप ले लीजिए, गुवाहाटी ले लीजिए, तो ये सब चीज जगहों में मुझे नहीं लगता है कि एक दूसरे का वोट जो है वो शिफ्ट होगा। हाँ, राइजर दल को हमने देखा है कि लुरिनज्योति के लिए starting from the top leaders उन वो लोग कोशिश कर रहे हैं, गांव-गांव जा रहे हैं उनको वोट करने के लिए।
जी।
वो तो बेसिकली सब नेशनलिज्म पे खेल रहे हैं, तो वो उनको ईजी भी है उनके लिए, वो सब नेशनल में बनी हुई बनी हुई पार्टी है, तो वो वो शायद ट्रांसफ़र हो जाए अपर असम में।
हाँ जी। जी।
लेकिन कांग्रेस कांग्रेस का आप देखिएगा बहुत सारे लोग जो ग्राउंड के लीडर्स है वो खुश नहीं है, वो सीट जो डिब्रूगढ़ सीट दे दिया करके वो खुश नहीं है, तो खुश नहीं है तो फिर वो तो फिर बीजेपी को ही आ, मदद होगा,
जी। जी। जी, वो कहीं ना कहीं वो ऑपोजिशन का नुकसान करने वाली स्थिति है।
नुकसान करें। और आप अलग से खेल रहे हैं जैसे आप कह रहे हैं, तो एक सीट में तो सीपीएम भी अलग खेल रहे हैं, तो ये जो अलग अलग खेलने का जो है, तो मुझे लगता है ये जो नेशनली
जी। जी। फिर वो जो यूनिफाइड, जो उन्होंने यूनिफाइड कहा है वो यूनिफाइड नहीं हुआ।
मतलब उसमें नहीं है वो कि ग्राउंड में, क्योंकि आप देखिए ना ये जो आप वगैरह जो नेशनल लेवल में कह रहे हैं कि India ब्लॉक जो है का थोड़ा लेट हुए ये सब करने में, वो लेट वाला जो असर जो है आप पूरे आसाम में दिखेगा और उसका फायदा बीजेपी को आएगा।
जी, बात करें कांग्रेस के प्रचार की, प्रियंका गांधी वहां पहुंची हैं, उनके साथ में उनके हस्बैंड भी दिखाई पड़ रहे हैं और वो लोग जाकर वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट, जॉब, महंगाई, ये सब विषयों पर बात कर रहे हैं।
जी जी।
क्या लगता है कि इसकी क्या वजह है और वो कहाँ तक प्रभावी होगी मतदाताओं के मन पे असर डालने में?
जी, आपने सही बात कहा। ये जो अप्रैल 16 का जो रोड शो किया, प्रियंका गांधी गई और गौरव गोगोई के लिए जोरहाट से वो कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, वो जोरहाट एयरपोर्ट पहुंची और सीधा टीटाबोर गए। टीटाबोर एक्चुअली उनके फादर जो है तरुण गोगोई के असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी तो वो वहाँ से ओरिजिन करते हैं तीताबोर से, तो ये जोरहाट के अंदर आता है। सो, वहाँ पे उन्होंने रोड शो किया और साथ में रॉबर्ट वाड्रा को दिखने को मिला।
जी।
हम थोड़ी देर पहले सुन रहे थे कि रॉबर्ट वाड्रा वाड्रा इस बार या तो कॉन्टेस्ट करने की सोच रहे हैं या कुछ ऐसे कुछ चीज़ें न्यूज़ में न्यू दिल्ली मीडिया में आपको पढ़ने को मिला होगा। तो उसमें लेकिन हमने अब असर देखा कि वो असम में वाइफ के साथ रोड शो कर रहे हैं और हमारे को सुनाई दे रहे हैं कि त्रिपुरा में एक खुद लीड भी करेंगे रोड शो कांग्रेस। तो इनकी टेस्टिंग मुझे लगता है थोड़ा बहुत हो रहा है, कांग्रेस कर रही है।
जी।
बट प्रियंका का, रॉबर्ट वाड्रा का तो मुझे पता नहीं, लेकिन प्रियंका का थोड़ा असर थोड़ा बहुत मुझे लगता है कि लोग देखने को भी आते हैं, तो ये देखने को आना और वोट में ट्रांसलेट होना में थोड़ा मुश्किल है।
जी।
लेकिन इंटरेस्टिंग अगर कॉन्टेस्ट आप देखें ना, ये गौरव गोगोई का कॉन्टेस्ट इंटरेस्टिंग कॉन्टेस्ट है।
जी, यही मेरा अगला सवाल है कि आप कौन सी ऐसी सीटें देखती हैं जिन पे आपको लगता है कि मामला बहुत दिलचस्प होने वाला है या कांटे की टक्कर होगी?
कांटे की टक्कर तो गौरव गोगोई वर्सेस तपन गोगोई है, दोनों गोगोई है, मतलब अहोम वोट्स हैं, स्ट्रॉन्ग अहोम वोट्स हैं वहाँ पे जोरहाट में।
जी।
तो क्या, क्या डिवाइड होगा, किसकी तरफ जाएगा, और टी गार्डन वोट भी है, वो भी क्या डिवाइड होगा।
जी।
तो ये क्योंकि ज़्यादातर बीजेपी के साथ दिखने गया है ये आदिवासी कम्युनिटी, लेकिन क्या ये अभी जाएंगे, तो ये ये एक इंटरेस्टिंग मुझे लगता है। दूसरा, आदिवासी कम्युनिटी में ही काजीरंगा सीट जो नया सीट बना है डिलिमिटेशन के बाद, उसमें भी आप देखेंगे कांग्रेस का रोजलिना टिर्की है, वो भी उनका फादर भी बहुत फॉर्मिडेबल लीडर थे और चाय बागान के कम्युनिटी से आते हैं, और उसके उनको टक्कर दे रहे हैं बीजेपी से कामाख्या प्रसाद तासा।
जी।
तासा ने पहले कॉन्टेस्ट किया था तरुण गोगोई के खिलाफ भी हारे थे, लेकिन ये एक इंटरेस्टिंग टक्कर है। तो कम्युनिटी के वोट्स में खेल रहे हैं, तो कम्युनिटी के वोट्स क्या डिवाइड होंगे, you know BJP पहले एक देखिए चाय बागान के जो आदिवासी कम्युनिटी है ये बहुत पूरे हिसाब से ये कांग्रेस के साथ थे और उनको बीजेपी ने बहुत केयरफुली वो देख के लेके गया है सो that election में असर आए। तो मुझे लगता है ये दो बड़ी सीट है। और उसके बाद आप देखिए लखीमपुर में भी, लखीमपुर से ना प्रदान बरुआ कॉन्टेस्ट कर रहे हैं बीजेपी से दोबारा, उनको उनके लिए रोड शो करने गया अमित शाह भी। आप देखिए प्रदान बरुआ पहले कांग्रेस के थे और जब हिमंत बिस्वा शर्मा कांग्रेस का वोट छोड़ के बीजेपी पे जंप मारे, साथ में प्रदान बरुआ भी जंप मारे, कहीं और भी थे, तो इनको ने इंश्योर किया कि लखीमपुर सीट और ये सब उनको मिले।
जी। जी। जी।
और लखीमपुर सीट एक्चुअली एमएलए थे और तरुण गोगोई सरकार में मिनिस्टर भी थे, लेकिन लखीमपुर सीट जो लोकसभा सीट पहले सोनोवाल खेलते थे, जब सोनोवाल चीफ मिनिस्टर बना 2016 में प्रदान बरुआ बरुआ को वो सीट दिया, तो ये तभी से ये खेल रहे हैं। तो आ, मुझे लगता है वो इंटरेस्टिंग सीट है। Barpeta will be also very interesting मुझे लगता है।
धुबरी में लोग कह रहे हैं कि इंटरेस्टिंग है क्योंकि एआईयूडीएफ का पूरा वेश्चन है और उसमें आप एजी एजे एजीपी खेल रहे हैं, लेकिन एजीपी पिछली बार हारा है उस पर, तो इसलिए मुझे नहीं लगता है कि एज और मुसलमान वोट जो है अब बहुत कॉन्शियस हो गया कि वो किसी भी तरह बीजेपी को मदद करने के लिए नहीं जाना नहीं जाएगा।
कैंडिडेट हैं, जी। जी।
मुझे नहीं लगता ये ये कि धुबरी सीट तो मुझे नहीं लगता है कि इनके पल्ले पड़ने वाला है।
जी, एनडीए के पास जाएगी।
बॉरपेटा बॉरपेटा थोड़ा कोशिश कर रहे हैं क्योंकि डीलिमिटेशन से बहुत इफेक्ट किया गया है बॉरपेटा को, तो इसलिए पहले कांग्रेस ने जीता था ये 2019 में, तो ये कोशिश से मुझे लगता है बॉरपेटा शायद बीजेपी का एजीपी ला पाए अपने लिए।
जी। जी। जी।
अगर ला पाता है तो बहुत साल बाद एक एजीपी अपना एक लोकसभा में एमपी भेज पाने के लिए लायक होंगे।
जी। जी, यानी कि एजीपी की स्थिति ये है कि अगर उसने इस चुनाव में कुछ परफॉर्म करके नहीं दिखाया तो उसका जो एनडीए गठबंधन में कद है वो और नीचे चला जाएगा।
बहुत ही नीचे उनका तो मुझे तो लगता है कि it is the beginning of the end AGP, मतलब it's a very sad story क्यों, क्योंकि रीजनलिज्म का भी एक मतलब झंडा ये लोग उठाए, बहुत साल उठाए, लेकिन वो धीरे धीरे भाजपा ने उसको खा गए और अब दो तीन ऐसे लीडर हैं जो थोड़े दिन बाद जो नया दुबेंगे तो वो ये बीजेपी को जंप मारेंगे, क्योंकि कांग्रेस में तो वो जा नहीं सकते, वो बीजेपी में जंप मारेंगे, तो ये ही वाला उनका अंत होगा।
जी। जी।
और उसके जो दो अदर पार्टी जो है एनटीसीए के बलबूते पे जो आए राइजोर डॉल और एजेपी, तो ये दोनों मुझे लगता है कि बहुत सारी चीज़ों में ये टुगेदर है, जैसे इस बार भी आपने देखा एनटीसीए, तो ये है।
जी।
तो कितना आगे रीजनलिज्म जाएगा और असमीज सब नेशनलिज्म जो आगे बढ़ेगा Politics में मुझे नहीं पता।
जी।
मुझे लगता है कि बीजेपी ने वो जो कॉन्स्टिट्यूएंसी था उनको कम्युनलाइज करके बहुत सारे जो कम्युनल होने के लिए तैयार है, जो अब असमीज नेशनल जातीयतावाद जो मतलब हिंदू जातीयतावाद बनने से उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बहुत सारे लोग बीजेपी में ऑलरेडी आ चुके हैं। तो बीजेपी का इन ए वे जो असम में जो एक जो आ, कोशिश है कि जैसे हम मैंने पहले भी आपको कहा था कि गुजराती मानुष को हिंदू मानुष बनाने का, मतलब गुजराती अस्मिता को हिंदू अस्मिता, मराठी मानुष को हिंदू मानुष बनाने का, ये ऐसे में जातीयतावाद जो है हिंदू जातीयतावाद बनाने में भी ये बहुत सारे हिसाब से सक्सेसफुल हो चुके हैं।
जी। जी। असम में तीन फेजेस में चुनाव होने हैं और चार जून को नतीजे आएंगे, तब पता चलेगा कि मुख्यमंत्री जितने दावे कर रहे हैं वो कहाँ तक सही साबित हुए। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया संगीता जी, नमस्कार।
Thank you.
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।